Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे class eighth chapter number seven Algebraic Identities brain teaser question number eight. Question number eight में देखिए हमें दिया गया है if x plus one by x is equal to eight find the value of x square plus one by x square. तो अभी देखो इसकी तो आपको वैल्यू फाइंड करनी है, इसका तो आप कुछ कर नहीं सकते। तो अभी आपको दिया हुआ क्या है, आपको दिया हुआ है x plus one by x is equal to eight. आपको पता है देखो x स्क्वायर आया हुआ है, मतलब यहाँ कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि स्क्वायर आए। स्क्वायर कैसे आएगा, स्क्वेयरिंग से। तो हम यहाँ लिखेंगे squaring both sides, squaring both sides. आप कोई भी ऑपरेशन दोनों तरफ सेम लगा सकते हो, तो मैं यहाँ पर भी स्क्वेयरिंग करूंगी और यहाँ पर भी स्क्वेयरिंग करूंगी, ठीक है। तो अब जब हम यहाँ स्क्वायर कर देते हैं तो यहाँ हमारी आइडेंटिटी कौन सी यूज होगी, आपकी आइडेंटिटी यूज होगी ए प्लस बी का स्क्वायर। तो इस के अकॉर्डिंग क्या होता है, a square plus b square plus two a b. तो यहाँ पर हमारी आइडेंटिटी यूज होगी x square plus one by x square plus two. देखो a square plus b square, ये स्क्वायर तो लग चुके हैं, प्लस टू ए और बी मतलब दोनों के मल्टीप्लाई, यहाँ से एक्स और यहाँ से one by x is equal to eight का स्क्वायर कितना हो जाएगा, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। एक्स से ये एक्स कैंसिल होगा, यहाँ पर मेरे पास आएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर होता है वन और नीचे से एक्स का बन जाएगा एक्स स्क्वायर। यहाँ पर है सिक्सटी फोर, ये प्लस के टू है, उधर जाके माइनस के टू हो जाएंगे, तो हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा x square plus one by x square is equal to sixty four में से टू माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा सिक्सटी टू। नेक्स्ट हमारे पास है question number nine, if a minus one by a is equal to five find the value of a square plus one by a square. अब इसकी तो वैल्यू फाइंड करें, मतलब हम सिर्फ इसका यूज कर सकते हैं। हमारे पास है a minus one by a is equal to five, हम स्क्वेयरिंग करेंगे बोथ साइड, तो हम यहाँ लिखते हैं स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स। यहाँ पर भी स्क्वायर किया और यहाँ पर भी स्क्वायर किया। अब यहाँ स्क्वायर करेंगे तो आइडेंटिटी यूज होगी, तो हम यहाँ लिखेंगे दो टर्म माइनस में है तो ए माइनस बी का स्क्वायर यूज होगा। आइडेंटिटी के अकॉर्डिंग होता है a square plus b square minus two a b. तो यहाँ पर आएगा ए स्क्वायर मतलब पहली टर्म का स्क्वायर प्लस दूसरी टर्म का स्क्वायर और minus two a b, minus two a b पहली टर्म और दूसरी टर्म, और फाइव का स्क्वायर होता है फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। ए से ए कैंसिल हो जाएगा, ए का स्क्वायर बनेगा a square plus one by, देखो वन का स्क्वायर होता है वन और ए का स्क्वायर होता है a square is equal to twenty five. ये माइनस के टू है, इधर जाके प्लस के टू हो जाएंगे, तो a square over one by plus a square over one by a square का आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस टू हो जाएंगे ट्वेंटी सेवन। नेक्स्ट हम करते हैं question number ten.
If a square plus one by a square is equal to twenty three then find the value. अब आप देखो ज्यादा पावर का आंसर दिया हुआ है, पावर टू टू हो तो उसका आंसर दिया हुआ है ट्वेंटी थ्री। अब हमें छोटी पावर में जाना है, इसमें जाना है ना, इसका आंसर देना है। तो अब अगर आप इसका स्क्वायर करोगे, हमें यहाँ से एकदम दिया तो पता चल जाता है कि स्क्वायरिंग वाला कोई क्वेश्चन है। अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूँगी तो टू की जगह टू की पावर टू और करोगे तो फोर बनेगा, मतलब यहाँ पर स्क्वायर नहीं करना, ये जो दूसरी चीज दी है आपको इसका स्क्वायर करना पड़ेगा। हमारे पास है a plus one by a, मेरे को ये दिया हुआ है, ठीक है, मुझे इसकी ही वैल्यू फाइंड करनी है, मैं इसी का स्क्वायर निकाल लेती हूँ। इसका स्क्वायर निकाल लूँ तो इसका स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, दो टर्म का स्क्वायर हो तो क्या होता है वो, फर्स्ट टर्म का भी स्क्वायर सेकंड टर्म का भी स्क्वायर प्लस में टू, ए प्लस बी का स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b, a into one by a. आप यहाँ लिख दोगे बिकॉज ए प्लस बी का स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b, ठीक है। यहाँ से देखो ए से ए कैंसिल होगा। अब आप इसको लेफ्ट साइड को ऐसे का ऐसे लिखा रहने देना, a plus one by a square, इसको ऐसे का ऐसे लिखा रहने दो। ए का स्क्वायर कितना होगा, ए स्क्वायर बनेगा प्लस वन बाय वन का स्क्वायर वन और ए का स्क्वायर बनेगा ए स्क्वायर प्लस में टू, ठीक है। अभी आप यहाँ देखो आपके पास दिया हुआ कि अगर कहीं पर a square plus one by square लिखा तो उसकी जगह आप ट्वेंटी थ्री लिख सकते हो, तो इसकी जगह मैं लिख सकती हूँ ट्वेंटी थ्री और प्लस में two, twenty three plus two कितना होगा ट्वेंटी फाइव, और वो क्या होता है फाइव का स्क्वायर, ठीक है। ये लेफ्ट वाली चीज हर जगह ये एज इट इज है तो हम इसको हर जगह ऐसे का ऐसे ही लिख देंगे। अब आप देखें जब a plus one by a का square is equal to five square है, जब सब कुछ इक्वल है, जब पावर भी सेम है तो बेस भी सेम आ जाएगा, तो हम यहाँ लिखेंगे on comparing base, on comparing base, तो यहाँ से a plus one by a की वैल्यू कितनी आ जाएगी फाइव, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास ये भी सेम ऐसा ही क्वेश्चन, तो हम पहले यहाँ ये उठाएँगे x minus one by x, मैं इसी का स्क्वायर करती हूँ तो मेरे पास है फर्स्ट टर्म का स्क्वायर मतलब x square plus second term का स्क्वायर मतलब वन बाई एक्स का स्क्वायर, ए माइनस बी का स्क्वायर तो a square plus b square minus two a b, x into one by x. हमने कौन सी आइडेंटिटी यूज की है, ए माइनस बी का स्क्वायर, तो उसके अकॉर्डिंग होता है a square plus b square minus two a b. X से एक्स कैंसिल होगा, यहाँ से आएगा x minus one by x square, ये आपके पास बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर होता है वन, एक्स का स्क्वायर होता है एक्स स्क्वायर माइनस में टू। अब यहाँ से देखो इसकी वैल्यू आपको दी गई है, इसकी वैल्यू आपकी फिफ्टी वन, फिफ्टी वन में से टू माइनस कर दो तो कितना आएगा फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन को हम लिख सकते हैं सेवन स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर मेरे पास हर जगह था x minus one by x का स्क्वायर।
अब सेम वही, जब लेफ्ट और राइट बिल्कुल इक्वल है, जब पावर भी सेम है तो बेस भी सेम होंगे, तो हम यहाँ लिखेंगे ऑन कंपेयरिंग बेस, तो x minus one by x किसके इक्वल आ जाएगा, सेवन के। X minus one by x is equal to seven, यही आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सिंप्लीफाई। अब सिंप्लीफाई करेंगे तो हम कोई ना कोई आइडेंटिटी यूज करके ही करने की कोशिश करेंगे। तो अब आप यहाँ देखो 2.3 दो बार लिखा हुआ तो मैं इसको लिखती हूँ 2.3 का स्क्वायर। यहाँ पर लिखा हुआ है 0.3 तो मैं इसको लिखती हूँ 0.3 का स्क्वायर। दो बार लिखा है तो स्क्वायरिंग में कन्वर्ट कर लो। ऐसे ही यहाँ पर भी 2.3 इंटू टू पॉइंट थ्री है तो इसको लिखेंगे 2.3 का स्क्वायर। यहाँ पर मेरे पास है 0.3 को दो बार लिखा गया मल्टीप्लीकेशन में, तो मैं इसको लिखूंगी 0.3 का square minus two, two point three into zero point three. अब आप यहाँ देखो, हम यहाँ लिखेंगे बिकॉज यहाँ A square minus B square की आइडेंटिटी लग रही है, फर्स्ट टर्म का स्क्वायर माइनस सेकंड टर्म का स्क्वायर, एक बार दोनों को प्लस और एक बार दोनों को माइनस। और एक हमारे पास ए माइनस बी का स्क्वायर ये आइडेंटिटी होती है A square plus B square minus two A B, ठीक है। अब हमारी ये दो आइडेंटिटी यहाँ यूज हो रही हैं, तो इसके अकॉर्डिंग अगर पहली टर्म का भी स्क्वायर और दूसरी का भी स्क्वायर और बीच में माइनस हो तो एक बार तो उन दोनों टर्म को प्लस में लिखो और एक बार उन्हीं दो टर्म को माइनस में लिखो, ठीक है। और यहाँ पर क्या बन रहा है, A square plus B square minus two A B बन रहा है, तो ये कौन से बन रही है, यहाँ राइट का दिया और लेफ्ट में कन्वर्ट करो, ए माइनस बी का स्क्वायर, तो ए की जगह 2.3 है और बी की जगह 0.3 है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, ऊपर वाला सारा कुछ ऐसे का ऐसे लिखा रहने देते हैं, 2.3 प्लस 0.3 इंटू 2.3 माइनस 0.3, और नीचे देखो, नीचे फिर से वही आइडेंटिटी, यहाँ, यहाँ देखो किसी चीज का होल स्क्वायर बन रहा है, होल स्क्वायर का मतलब क्या है, मैं इसको दो बार लिख सकती हूँ, 2.3 माइनस 0.3, 2.3 माइनस 0.3, ठीक है। अब आप यहाँ से देखो, यहाँ पर भी ये ऊपर और नीचे सेम है, चाहो तो सोल्व करके लिख लो या फिर चाहो तो आप इसको सीधा का सीधा ऐसे का ऐसे ही लिख सकते हो, ठीक है। अगर किसी बच्चे को लगे कि मैम अगर हम इसको सोल्व करके लिख लें तो सोल्व करके भी लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं, मैं तो कहूंगी कि ये देखो यही टर्म ऊपर यही टर्म नीचे है, तो ये इस पूरी से ये वाली टर्म कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। या तो आप इसको ऐसे कर लो या फिर अगर आप सोल्व करके लिखना चाहते हो तो सोल्व करके लिख लो। तो यहाँ से कितना आएगा, 2.3 में 0.3 ऐड करोगे तो 2.6 बनेगा, और नीचे से यहाँ कितना बनेगा, 2.3 में से zero point two minus, zero point three minus करोगे तो ये 2, ठीक है। यहाँ अगर आप इसको सोल्व कर लेते तो यहाँ पर ये 2 बनता और ये भी 2 बनता और वो फिर से क्या होते, कैंसिल होते, ठीक है। अगर आप यहीं कैंसिल करते हो तो यहीं कर दो। अब 2.3 को जब 1.2 से डिवाइड करेंगे तो टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो आपका आंसर आ जाएगा 1.3। नेक्स्ट हम करते हैं क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देखिए हमारे पास दिया हुआ है if three x minus four y is equal to ten and x y is equal to minus one find the value of nine x square plus sixteen y square. आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। अभी आप पहले वो चीजें देखो जो आपको दी हुई है। मेरे, मेरे पास एक तो दिया हुआ है three x minus four y is equal to ten. मैं बोथ साइड स्क्वेयरिंग करती हूँ, ठीक है। हम यहाँ लिखेंगे squaring both side, squaring both sides. तो अब आप यहाँ से देखो, यहाँ से ए माइनस बी का स्क्वायर ओपन होगा तो वो क्या होगा, three x square plus four y square minus two three x into four y, और यहाँ से टेन का स्क्वायर होगा हंड्रेड। आप यहाँ लिख देना ए माइनस बी का स्क्वायर हमने आइडेंटिटी यूज की है, a square plus b square minus two a b, ठीक है, ये हमने आइडेंटिटी यूज की है। तो यहाँ से देखो लेफ्ट में थ्री का स्क्वायर बनेगा नाइन एक्स स्क्वायर, फोर का होगा sixteen y square minus two three जा सिक्स, सिक्स फोर जा twenty four x y is equal to hundred. अब इसकी तो वैल्यू मुझे निकालनी ही है, इसको तो मैं ऐसे ही लिखती हूँ nine x square plus sixteen y square minus twenty four. X y की जगह इन्होंने बोला अगर एक्स और वाई मल्टीप्लाई में तो आप उसकी जगह माइनस वन लिख सकते हो। Nine x square plus sixteen y square minus minus plus twenty four one जा twenty four is equal to one hundred. तो अब आप यहाँ से देखो कि ये जो आपके प्लस के ट्वेंटी फोर है उधर जाके क्या हो जाएँगे माइनस के ट्वेंटी फोर, हंड्रेड प्लस के ट्वेंटी फोर इधर जाके माइनस के ट्वेंटी फोर, वन हंड्रेड में से जब हम ट्वेंटी फोर को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवेंटी सिक्स। यही हमारा आंसर है। नेक्स्ट हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। जो आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और फिफ्टीन है बहुत इंपॉर्टेंट है और मैक्सिमम टाइम ये आपके क्वेश्चन आपका पेपर में जरूर आता है। तो अभी आपके पास देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, five x minus two y ये सेवन के इक्वल है, एक्स वाई टू के इक्वल है और आपको वैल्यू फाइंड करनी है five x plus two y इसका स्क्वायर, ठीक है, इसका भी स्क्वायर करना है। तो आप सबसे पहले क्या करोगे, जो दो चीजें दी आप इनके स्क्वायर करके निकालो। Five x minus two y is equal to seven है, मैं बोथ साइड स्क्वेयरिंग करती हूँ इस पे भी, और ये जो x y is equal to two है इस, इसको ऐसे ही लिखा रहने देते हैं, ठीक है। यहाँ देखो इसका जब आप ओपन करोगे तो ए माइनस बी का स्क्वायर ओपन होगा तो ये आपके पास आएगा five x square plus two y square, a minus b का स्क्वायर है तो a square plus b square minus two a b, यहाँ से आएगा five x into two y is equal to seven का स्क्वायर होगा फोर्टी नाइन। यहाँ पर आप आइडेंटिटी जरूर मेंशन करना, ए माइनस बी का स्क्वायर हमने यूज किया है a square plus b square minus two a b, ठीक है। इसको सोल्व करो, फाइव का स्क्वायर होगा फाइव फाइव ज़ा twenty five x square plus two का स्क्वायर टू टू ज़ा four y square minus two five ज़ा टेन, टेन टू ज़ा twenty x y is equal to forty nine. यहाँ से आएगा twenty five x square plus four y square minus twenty, x y की जगह मुझे लिखना है टू, तो मैं लिख देती हूँ two is equal to forty nine. तो यहाँ से आएगा twenty five x square plus four y square is equal to forty nine plus के ट्वेंटी यहाँ से देखो बनेगा माइनस के फोर्टी बनेंगे, ट्वेंटी इंटू टू फोर्टी, तो इधर जाके हो जाएगा वो प्लस फोर्टी, तो ये आ जाता है एटी नाइन, ठीक है। ये हमारे पास कितना आ जाता है एटी नाइन। अब, अब मुझे वैल्यू फाइंड करनी है फाइव एक्स प्लस टू, ये मेरे पास आया twenty five x square plus four y square, इसको मैं ऐसे सर्कल में लिख रही हूँ, ठीक है, मुझे इसका यूज करना है क्योंकि कहीं ना कहीं। अब मेरे पास क्वेश्चन में है five x plus two y और उसका होल स्क्वायर, अब मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। मैं इसका स्क्वायर ओपन करती हूँ तो ए, ए प्लस बी का स्क्वायर हमारे पास क्या होता है, ए प्लस बी का स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b, a square plus b square plus two a b, ठीक है। आप यहाँ लिख देना बिकॉज ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b. Identity लिखना बहुत जरूरी है। तो अभी आप यहाँ से देखो फाइव का स्क्वायर होगा twenty five x square, two का होगा टू टू ज़ा फोर वाई स्क्वायर, यहाँ से टू फाइव ज़ा टेन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी एक्स वाई। अब आप यहाँ से देखो ये जो इतनी चीज है इसकी जगह अभी अभी हमने निकाला था, अगर कहीं पर twenty five x square plus four y square उसकी जगह आप एटी नाइन लिख दो, प्लस में ट्वेंटी और एक्स वाई की जगह आप क्या लिख सकते हो टू, तो यहाँ आ जाएगा टू, तो ये आएगा एटी नाइन प्लस फोर्टी, तो आपका आंसर आ जाएगा वन ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो आपका यहाँ पर आंसर आ जाता है वन ट्वेंटी नाइन। ये आपका होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। लास्ट क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। नेक्स्ट हम करते हैं question number fifteen. Question number fifteen में देखिए हमारे पास दिया हुआ है सेम वैसा ही क्वेश्चन है जैसे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन था। A plus one by a की जगह सेवनटीन बाय फोर है, a minus one by a की वैल्यू निकालनी है मुझे। तो पहले मैं मेरे को जो दिया हुआ मैं उसका स्क्वायर करूंगी, a plus one by a seventeen by four, both side squaring करते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ लिख देना स्क्वेयरिंग बोथ साइड, तो यहाँ पर आपके आइडेंटिटी यूज होगी ए प्लस बी का स्क्वायर, तो हम यहाँ लिख देना because a plus b square is equal to a square plus b square plus two a b. उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या बनेगा, ए का square plus one by a इसका भी स्क्वायर प्लस टू में इन दोनों की multiplication a into one by a, ठीक है। A square plus b square plus two a, और यहाँ से सेवनटीन बाई फोर का स्क्वायर करेंगे, सेवनटीन का स्क्वायर होता है टू एटी नाइन और फोर का स्क्वायर होता है फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो यहाँ से बनता है ए स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर होगा वन, ए का होगा ए स्क्वायर। ए से ए को कैंसिल करो, यहाँ पर plus two, two eighty nine divided by sixteen. तो यहाँ से a square plus one by a square को लेफ्ट में ही लिखते हैं, यहाँ से two eighty nine by sixteen है राइट में, ये प्लस के टू इधर जाके क्या हो जाएंगे माइनस के टू। अब हम इसको एलसीएम लेके यहाँ पर सोल्व कर लेते हैं, सिक्सटीन एलसीएम, नीचे वाला सेम है तो ऊपर वाला भी same, two eighty nine minus. अब देखो नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करो, सिक्सटीन को वन से डिवाइड करती हूँ सिक्सटीन ही आएगा, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, तो यहाँ से मेरे पास आ जाता है यहाँ पर Two fifty seven divided by sixteen, ये किसका आंसर है? A square plus one by A square का। तो हम इसका यूज करेंगे, कहीं ना कहीं हमारा इसका यूज होगा, ठीक है। अब हम इन, एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। Find the value of A minus one by A. मुझे वैल्यू निकालनी थी A minus one by A. अभी देखो यहाँ से तो मैं ऐसे नहीं निकाल सकती, मैं इसका भी स्क्वायर कर देती हूँ, मैं इसका भी स्क्वायर करती हूँ। तो यहाँ ए माइनस बी का स्क्वायर ओपन होगा और मुझे पता है ए माइनस बी का स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square minus two A B होता है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बनेगा फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, सेकंड टर्म का भी square, A square plus B square minus two A B बनेगा, मतलब A into one by A. A से ए कैंसिल होगा, यहाँ पर आएगा मेरे पास लेफ्ट वाली चीज ऐसे कि ऐसे हम साथ के साथ चला चलाएँगे, यहाँ से आएगा A square plus one by A square minus में टू। अभी अभी हमने देखा था कि अगर कहीं पर ए स्क्वायर और वन बाई ए स्क्वायर लिखा हो तो उसकी जगह two fifty seven divided by sixteen लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ लिखूँगी two fifty seven divided by sixteen minus में टू। अब यहाँ पर देखो इसका एलसीएम सोल्व करो, सिक्सटीन नीचे वाला सेम है तो ऊपर वाला भी सेम, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, तो ये आता है मेरे पास two two five divided by sixteen. अब टू टू फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फोर का स्क्वायर, और लेफ्ट वाली चीज एज it is लिखेंगे A minus one by A का स्क्वायर। अब आप देखो जब लेफ्ट और राइट में जब पावर भी सेम है और ठीक है जब कुछ सब कुछ सेम है तो बेस भी सेम होगा, तो हम यहाँ लिखेंगे ऑन कंपेयरिंग बेस, तो यहाँ से A minus one by A इसकी वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन बाई फोर, यही आपका आंसर है। तो ये आपका ब्रेन टीजर का लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you so much.